जहरीले सांपों की लिस्ट में दुनिया का सबसे लंबा सांप किंग कोब्रा को माना जाता है आप यकीन नहीं करेंगे ये करीब 10 से 12 फीड तक लंबा हो सकता है और कभी कभी तो इनकी लंबाई 18 फीड भी मेजर की गई है ये सांप दिखने में जितने विशालकाय होते है उतने ही जादा जहरीले भी होते है इनकी कुछ बूंद जहर भर से कई सारे लोग आसानी से मारे जा सकते है इतना ही नहीं ये अपने जहर से हाथी को भी मौत की नींद सुला सकते है इतना सब कुछ सुनने के बाद आपको लग सकता है कि ये सांप पूरी तरह से अनबीटेबल है लेकिन शायद आपने दुनिया की सबसे बड़ी लिजर्ट्स यानी कोमोडो ड्रागन के बारे में नहीं सुना यकीन मानिए ये लंबाई में इन सांपो जितने ही बड़े हो सकते है वही इन शिपकलियों का शरीर भी गठीला होता है और भूक लगने पर ये बड़े से बड़े सांप को भी हजम कर जाते है तो चलिए जानने की कोशिश करते है कि क्या होगा जब इन खतरनाग जीवों का आमना सामना होगा आम तोर पर कोमोडो इंडोनेशिया के लेसर सुन्डा आइलिंज और उसकी आसपास वाली जगों पर पाये जाते है इन्हें ड्राइ क्लाइमिट और घास के मैदानों के अलावा समुद्र और नदियों के किनारों पर बहुती आसानी से देखा जा सकता है वही दूसरी ओर किंग कोब्रा को नदन इंडिया से लेकर चाइना और फिलिपीन्स जैसी जगों में बहुती आसानी से देखा जा सकता है इन सापों को बैंबू ट्रील्स के सिवा घास के मैदानों, घने जंगलों और नदियों के आसपास रहना बहुत पसंद होता है इसलिए साप को नमी वाले इलाकों के अलाबा घनी पत्यों वाली शाखों पर भी आसानी से देखा जा सकता है वही गर्मी से बचने और शिकार की तलाश में अकसर इन्हें पानी में तेरते हुए भी देखा गया है यह साप गजब के तेराख होते है इन्हें हलके में लेने की कोशिश नहीं करनी चाहिए किंग कोबरा का साइंटिफिक नेम है ओफियो फैगिस हैना यानी सापों को खाने वाला यही से अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह साप कितने जादा खतरनाक होते है लेकिन आप कोमोडो को भी लाइटली नहीं ले सकते क्योंकि यह छिपकल या सापों के अलावा दूसरे जंगली जानवरों को भी आसानी से निगल जाती है यहां तक कि यह लिजर्ट्स भेड बक्रियों को भी आसानी से हजम कर सकती है चलिए इनसे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पहलुआ पर भी नज़र डालीजिए एक फुली ग्रोन किंग कोब्रा येलो, ग्रीन, ब्राउन और ब्लाक जैसे डिफरेंट कलर्स शेट्स में देखने को मिलते है दूसरे सापों की तुलना में किंग कोब्रा काफी जादा गुसेल सुभाफ के होते है अगर अचानक से कभी इस साप आपके सामने पढ़ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं कि इनको देखते ही आपकी हवा टाइट हो जाए इन सापों का जितना बड़ा मू होता है उसकी तुलना में इनके दाथ भी काफी बड़े होते है जो करीब 0.5 इंच तक बड़े हो सकते है ऐसे में अगर इन स्नेक्स ने अपने नुकीले दातों को आपके शरीर में जरा भी घुसा दिया तो आप समझ सकते है कि आपका क्या हाल होगा अगर जल्द ही मेडिकल सुविदा मुहया नहीं करवाई गई तो जान भी जा सकती है विज्यानिकों के मताबिक कोमोडो ड्रागन की बाइट वेनमस होती है यानि ये बड़ी छिपकलियां अपने जहर से किसी भी जानवर या इनसान की जान ले सकती है ऐसे में अगर गलती से भी कभी आपका इन लिजर्ट से पाला पड़ जाए तो चुप चाप रास्ता बदल लीजिएगा आपको बता दे इन जीवों के मुह में करीब साथ दात पाए जाते है इनके पास विशाल काय और भारी बर कम पूछ भी होती है इनके शरीर पर भूरे रंग की त्वचा होती है इनके शरीर में कई सारी छोटी छोटी बोन्स होती है इसी वज़े से इनका वजन साथ किलो से भी जादा पहुँच जाता है और इनकी लंबाई भी तीन मीटर से ज्यादा रहती है मेल कोमोडो फीमिल की तुलना में ज्यादा भारी भरकम और बड़े आकार के होते है इतना जानने के बाद तो लगता है कि अपने गठीले शरीर और पूँच का इस्तिमाल करके कोमोडो बहुत ही आसानी से किंग कोबरा को धूल चटा सकते है लेकिन एक मिनिट हम इन क्रियेचर्स के जहर के बारे में डिसकस करना तो भूली गए खत्रा मैसूस होने पर किंग कोबरा अलग तरकी हिस की आवाज निकालने के साथ-साथ अपने फन को भी फैला लेते है और जैसे ही कोई जानमर या पक्षी इन सापों के करीब आता है तो ये तुरंथ ही अपनी वेनम ग्लांस का इस्तमाल करके दातों के माध्यम से अपना जहर उनके शरीर में उतार देते है चंद मिन्टों बाद दुश्मन के शरीर में छोड़ा गया नियूरो टॉक्सिन वेनम अपना काम करना शुरू कर देता है जिसका सबसे पहला असर दुश्मन की सांसों पर होता है इसके कुछ ही देर बाद शिकार धम तोड़ देता है और फिर ये साप बिना जादा समय शिकार को निगल जाता है आम तोर पर इन सापों को खाने में कोल ब्लड़िड क्रीचर्स पसंद आते हैं खास कर दूसरे साप जो साइस में इन से छोटे होते हैं रैट स्नेक से लेकर धमन इनका मुख्य भोजन होता है ये साप मौका मिलने पर अपनी ही जाती के जहरीले को को भी हजम कर सकते हैं दूसरी और कोमोडो ड्रागन्स को खाने में इन वर्टीब्रेट से लेकर मैमल्स और बर्ट्स खाना पसंद होता है और आम तोर पर ये इनी जीवों को अपना शिकार बनाते हैं अगली बात जो अब हम बताने जा रहे हैं ये सुनकर शायद आपके का बढ़े होकर ये एक ही जटके में शिकार को कई हिस्सों से चीरने के बाद धीरे धीरे निगल जाते हैं हाला कि ये भले ही बड़े से बड़े जानवर का असानी से शिकार कर ले लेकिन स्लो मेटरबॉलिजम की वजह से ये जानवर पूरे साल में केवल 12 या 15 बार ही खाना बही बचे हुए समय में ये आराम से अपना खाना पचाते हैं। खाना खाने के अलाबा इनका पानी पीने का तरीका भी बहुत ही अजीब सा है। तरसल ये लिजर्ट्स पानी को पहले मूँ में भर लेते हैं और फिर अपना मूँ उपर की ओर उठाते हैं। इस टेकनीक को ये बार-बार दोहरा कर ही ये अपना गलत्तर कर पाते है। वैसे शिकार को मारना जितनी बड़ी चुनौती होती है उससे भी जादा बड़ी चुनौती होती है शिकार का पता लगाना या उसे ढूंडना। यही इन जानवरों की स्मेल पावर काम आती है। कोमोडो ड्रागन्स की सूंगने की एबिलिटी कमाल की होती है। यानि अगर इनके आसपास के इलाके में किसी भी तरह की खून या मास की गंदा रही है तो ये चीव एक ही जटके में उस जगह पर पहुँच जाते है। इसी से आप इनकी सूंगने की शमता का अंदाजा लगा सकते है। ऐसे कई मामले देखे गए हैं जहां किसी भी जानवर के मीट या बलड की गंद पाते ही ड्रागन्स तुरंथ ही उसके पांस पहुँच गए। और सिर्फ एक ही नहीं बलकि एक के बाद कई सारे ड्रागन्स इखटा हो जाते हैं। उसके बाद फिर इंसान हो या जानवर उस पर ताबर तोड हमले किये जाते हैं। किंग कोबरा को लोग भले ही खतरनाक और गुसेल सुभाव वाला साब मानते हो लेकिन सच ये है कि ये साब बहुत ही शर्मीले सुभाव के होते हैं किसी भी इंसान या जानवर को देखकर ये चुप-चाप सा रख लेते हैं दूसरी और कोमोडो ड्रैगन अपनी जिन्दगी की शिरुवाती साल बड़े पेड़ों के आसपास रहकर बिताते हैं क्यूंकि जिन्दगी की शिरुवाती दिनों में इन्हें जंगली जानवरों द्वारा शिकार होने का खतरा रहता है वही रात के समय या अपना जादातर स में सोकर बिताते हैं बड़े होते ही तेज दोड़ने के साथ ये जीव बहुती अच्छे तेराक भी बन जाते हैं इस खूबी का इस्तमाल करके जंगली जानवरों का शिकार भी करते हैं इसके अलावा खाना खाते वक्त हमला करते वक्त या मीटिंग सीजन के दोरान हिस जै करेगा वही अगर कोमोडो जुंड में है तो किंग कोब्रा को जान से भी हाद धोना पड़ सकता है दोनों के बारे में हर चोटे बड़े तथ्य जानने के बाद आईए अब जानने की कोशिश करते हैं कि अगर इन खतरनाक क्रियेचर्स का आमना सामना हो गया तो लड़ाई से तीन चोटे दातों वाला जीव यानि किंग कोब्रा इस विशाल का चिपकली का कुछ बिगाड़ पाए हाला कि अगर किंग कोब्रा जैसे सांप पर जिसकी स्किन बहुत ही सॉफ्ट है अगर कोमोडो ड्रैगन हमला करते है तो बहुत जादा चांसिस है कि कोमोडो के जहर से ये सांप अपनी जान गवा दे यही नहीं संभावना तो ये भी है कि किंग कोब्रा के मरते ही ये विशाल का चिपकली उसको हजम कर जाए ये तो रहा हमारा पॉइंट ओफ यू वैसे आपको क्या लगता है कि अगर इन क्रियेचर्स का आमना सामना होगा तो किसके सिर प चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर दे और बेल आकन को भी प्रेस कर दे ताकि आप तक हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच जाए